सर, Bihar में जो है काफ़ी डेंगू के मामले बढ़ रहे हैं। 24 घंटे में जो है बहुत सारे केसेस आए हैं, जिसमें खासकर Patna में 36 केसेस मिले हैं। तो इसको लेकर अपने यहाँ क्या व्यवस्थाएँ हैं और इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
डेंगू ऐसी बीमारी है कि आप सबको पता है कि मच्छर से होता है और जब भी मौसम चेंज होता है, बारिश होती है, तो कितना भी हम लोग कोशिश कर लें पानी जमता है। आप घर के अंदर देखें तो घर के अंदर हर आदमी पॉट रखता है प्लांट्स रखने के लिए कि स्वच्छ वातावरण घर में हो, उसमें भी पानी जमती है, घर के आसपास भी बारिश जमती है।
जी जी।
तो इन सब के कारण हर साल इस समय में इसका प्रकोप बढ़ता है। सरकार अपनी तरफ से छिड़काव कर रही है। हम लोग का भी फ़र्ज़ बनता है कि जहाँ भी आसपास में पानी हो उसका पानी नहीं रुके। जब भी पानी रुकेगा तो ये तकलीफ़ शुरू होगी, दिक्कत शुरू होगी। अगर किसी को डेंगू हो जाए तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस बार का जो डेंगू है वो हेमरेजिक डेंगू नहीं है, जिसमें आप देखते हैं कि किसी का आँख लाल हो जाता था, खून गिरने लगता था, मलद्वार से खून आता था, शरीर में चकता हो जाता था। तो ये सब चीज़ें इस बार नहीं हो रही है। तकलीफ़ हो रही है, लोगों को बुखार हो जा रहा है, बुखार काफ़ी तेज़ रहता है, तीन से पाँच दिन तक रहता है। दर्द की और बुखार की दवा खाने के बावजूद वो ज़ीरो या मतलब नॉर्मल नहीं होता। बहुत दवा काम कर कारगर होगा तो सौ तक बुखार जाता है, फिर एक सौ तीन चला जाता है और ये तीन से पाँच घंटे के अंदर दोबारा बार बार बुखार हो रहा है। इस कारण लोगों को परेशानी हो रही है। इसके बाद कुछ लोग ओवरडोज कर लेते हैं, जैसे कि साढ़े छः सौ मिलीग्राम का उनको पैरासीटामोल खाना है तीन बार तक, वो चार बार पाँच बार खा लेते हैं, तो उसके ओवरडोज के कारण उनको उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं, फिर घर पे इलाज करना मुश्किल हो जाता है। आपके चैनल के माध्यम से लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना ख्याल रखें, कोशिश करें कि घर में और बाहर में कवर्ड कपड़े रखें, ताकि जितना उनका अंग ढका रहे उतना मच्छर कम काटने की प्रक्रिया हो सकती है। और अगर एक बार बुखार हो गया, डेंगू या कोई वायरल फीवर हो गया, तो दोनों का इलाज एक ही है। पानी काफ़ी मात्रा में होनी चाहिए, तरल पदार्थ काफ़ी मात्रा में होनी, प्रोटीन की मात्रा अच्छी होनी चाहिए, कैलपोल दवाई लेनी है, बी कॉम्प्लेक्स लेना है, इसके साथ टेम्परेचर चार्टिंग करनी है और जहां भी टेस्ट कराएं इसकी जानकारी सरकार तक पहुंच जाए, ताकि आंकड़ा एक पता चल सके कहाँ कैसे किस ज़िले में और किस जगह में कितना हो रहा है, ताकि हम लोग उसको उस हिसाब से उस पर ज़्यादा जोर दे के इलाज कर सकें। लोग को चाहिए घर में भी मच्छरदानी यूज़ करें। आजकल लिक्विड रिकॉयल का ज़माना है, लोग यूज़ नहीं करते, लेकिन हम लोग को पहले से सीख लेते हुए कोशिश करनी चाहिए कि मच्छरदानी लें। खास करके घर में अगर कोई पेशेंट है जो डेंगू से पीड़ित हैं तो उसको कम से कम मच्छरदानी में ज़रूर रखें, ताकि उसको काट के कोई दूसरे को मरीज़ का इन्फेक्शन नहीं जा सके। तो ये बहुत ज़रूरी है।
सबसे ज़्यादा हो है कि अगर बुखार टूटते ही लोगों को कमज़ोरी बहुत हो जा रही है, चक्कर आने लग रहा है, तो उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अपने डाइट पे ध्यान दें, प्रोटीन डाइट होनी चाहिए, लिक्विड काफ़ी होना चाहिए। कुछ लोगों की भूख चली जाती है, तो कोशिश करना है कि भूख के लिए वो सूप का सेवन करें, वेज या नॉन वेज जो सूप मिले उससे सेवन करने से भूख भी उनकी जग जाएगी। उसके लिए स्पेशल कोई दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। घबराने थोड़ी जो होती है वो उसमें होती है जो पहले से किडनी के मरीज हों, ब्लड प्रेशर के मरीज हों, ब्लड शुगर के मरीज हों, उसमें अगर बुखार नहीं कमता है तो उसमें हमें सचेत रहने की ज़रूरत है। और नियरी नियर जितने भी नज़दीकी डॉक्टर हैं जिसका पहले से संपर्क में वो हो, किडनी और शुगर और ब्लड प्रेशर, उनसे ज़रूर संपर्क करें और अपने दवाई का डोज जो है वो चेंज करा सकते हैं।
सर, मेरा अगला और आखिरी सवाल ये है कि अपने यहाँ I.G.I.M.S में काफ़ी लोगों की उम्मीदें जुड़ी रहती है कि हम यहाँ जाएंगे तो हम आसानी से जो है सस्ते दरों पे जो है हमारा ट्रीटमेंट हो जाएगा।
जी,
तो अ, डेंगू को लेकर क्या खास इंतजाम किए गए हैं I.G.I.M.S में?
आपके चैनल के माध्यम से बत-, बताना चाहूँगा कि इसका कोई बहुत अलग सा इलाज नहीं है, जो घर में भी हो सकता है। भर्ती उनको करने की ज़रूरत होती है जिसमें उल्टियाँ शुरू हो जाएं या दवाई का कॉम्प्लिकेशंस ले जाएं। वैसे मरीजों के लिए 25 बेड का हमारा, अ, बेड है, यहाँ पे इंतज़ाम है, वार्ड है, डेंगू के मरीजों को रखा जाता है, लेकिन वो सिर्फ वैसे मरीजों के लिए है जिनमें कॉम्प्लिकेशंस हो।
कॉम्प्लिकेशन
सिर्फ बुखार के लिए या, अ, जो, अ, हाँ कमजोरी के लिए भर्ती होने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो घर पे भी इलाज कर सकते हैं और ये 3 से 5 दिन में ठीक होना ही होना है।
नॉर्मल उसमें कोई प्रॉब्लम।
5 दिन से ज़्यादा है तो वो लोग आके ज़रूर संपर्क कर सकते हैं ओपीडी में हमारे यहाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका मेडिकल माइक के साथ जुड़ने के लिए और समय देने के लिए।
धन्यवाद।